नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरी यूटूब चैनल अलका चोधिरी केर फोर यूपे तो दोस्तों आज का टॉपिक है जिम करने वालों के लिए डाइट चार्ट फिट रखने के लिए सबसे जरूरी है डाइट चार्ट का पालन करना कि आपने कभी यह सोचा है कि आपको खाने के साथ कितनी कैलोरी और विटामिन, कार्वोहेट्रेट जैसे पोसन, युक्त, आर की कितनी जोरत है बदलती लाइफिस्टाल और अस्त वेस्त दिंचरिया के कारण डाइट चार्ट को फॉलो करना मुस्किल है लेकिन आपको बिमारियों से दूर रखने में डाइट चार्ट बहुत मदद करता है डाइट चार्ट के नुसर खाने से मोटापा, डाइबिटीज, एसिडिटी, बलड प्रेसर, कैंसर जैसे घातब बिमारिया नहीं होती है यदि आप डाइट चार्ट बना रहे हैं तो उसे मौसम की इसाफ से ही बनाए जैसे कि गर्मे के मौसम में पानी और यानिया लिक्विट परदा जादा होना चाहिए सरदी में मीट और डेरी उतपादो को भी सामिल कर सकते हैं इसके अलावा सीजनल और हरी सबजियों को जरूर डाइट चार्ट में सामिल कीजिए तो दोस्तो अब मैं आपको डाइट चार्ट बता रही हूँ आप अपने हिसाब से भी डाइट चार्ट को बना सकते हैं आप मेने हिसाब से फोलो कर लीजिए थोरा थोरा बस तो दोस्तो डाइट चार्ट इस प्रकार है सबसे पहले सुबह सुबह आपको भारी खाना नहीं लेना हलका खाना लेना है तो उसके लिए आपको लेना होगा एक ग्लास दूद दूद आपको मलाई रहित लेना होगा यानि कि low fat milk लेना है आपको इसके साथ आप चाहें तो तीन से चार या पांच बादाम भी आप ले सकते हैं दूद के साथ सुबह नौ बजे ब्रेकफास्ट का समय होता है ज्यादातर लोग इससे में अपने काम की सुरुवात करते हैं नास्ते में आप चाहें तो अंकुरित अनाज एक प्लेट ले सकते हो मिक्स या वेजटेबल उपमा ले सकते हो इसके साथ आप ग्रेंटी ले सकते हैं या फिर एक गिलास जूस भी ले सकते हैं आप चाहें तो आप ओर्स ले सकते हैं आप चाहें तो आप प्राम्ठी भी खा सकते हों क्योंकि अक्षे कुमार प्राम्ठी खाते हैं सुबह नास्ते में और आप जानते हो कितना फिट हैं तो आप सुबह नास्ते में प्राम्ठी खा सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है आप दो प्राम्ठी खा लेजी दोस्तों इ ग्लास दूर भी पी सकते हैं उसके बाद दोस्तों दौफैर यानि लंज के समय आप खा सकते हैं दो चपाती छिलके वाली दाल एककटोरी चावल आधाकटोरी हरे सबजी एककटोरी दही एककटोरी सलाद एक प्लेट सामिल करना आपके स्वास्ति के लिए फाइदमन्त होगा साथ इन में भरबूर मातरा में पोचन होता है जो सरीर को हेल्दी रखता है दोस्तों उसके बाद तीन या चार बज़े के बीच लंज करने के लगबक तीन घंटे बाद हलका सनास्ता करना चाहिए इसके लिए एक कब चाय लेंगे आप भेल ले सकते हो एक प्लेट या फिर दो बिस्कुट ले सकते हो कोई भी आप फर ले सकते हो संतरा आम अनार नास पाती सेव कुछ भी ले सकते हैं और दोस्तों अगर आप इस टांड जिम करते हैं तो आप उसके बाद प्रोटिन सेग भी ले सकते हैं और जिम करने के बाद और दोस्तों रात में डिनर के टाइम आपको दोफेजासा खाना लेना होगा रात में लेकिन चावल की मातरा सामिलना करें इसमें आप दाल लेंगे चपाती लेंगे दो और चाय आप हलका चावल ले सकते हैं एक कप दही लेना होगा आपको एक प्लेट सलाग जरूर लीजिए सोने से करीब 3 घंटे पहले डिनर कर इससे खाना अच्छे से डाइजिस्ट हो जाता है और पेट की समस्या जैसे कबज और एसीडिटी नहीं होती दोस्तों सोने से पहले आपको लेना होगा एक गिलास दूद या फिर आप जूस ले सकते हो दोस्तों बहुत साई लोग जो है वो पीना पसंद करते हैं सूप तो अपनी हिसाब बना सकते हैं और बुलग गूगल पर आप सर्च कर लेजिए बीम अपना और अपनी कैलोरी देली लेना है तो आप उसी हिसाब से अपना डाइट चाट बना लेजिए एक हैल्दी डाइट चाट बनाए जिसे कि आपको फैट भी ना हो और आपका हैल्दी रह देखने के लिए